आज हम पढ़ेंगे बाणभट्ट के बारे में। बाणभट्ट क्या थे? काव्य तथा नाटक के क्षेत्र में जो कीर्ति कालिदास को प्राप्त है, कालिदास सबसे बड़े कवि, महाकवि कालिदास, उनके नाम के साथ ही महाकवि लिखा है। तो कहने का मतलब यह कि बाणभट्ट का भी थोड़ा स्थान आता है, तो किस तरह आता है देखते हैं। काव्य तथा नाटक के क्षेत्र में जो कीर्ति कालिदास को प्राप्त है, वही गद्य काव्य के क्षेत्र में बाणभट्ट को उपलब्ध है। गद्य काव्य के क्षेत्र में बाणभट्ट को वही कृति उपलब्ध है जो कीर्ति कालिदास को काव्य में उपलब्ध है। संस्कृत काव्यों में तथा आभाणकों में बाण की प्रशस्तियाँ भरी हुई हैं। सौभाग्यवह बाण सौभाग्यशः बाण का काल तथा व्यक्ति दोनों के विषय में पर्याप्त सूचना मिलती है, क्योंकि इन्होंने स्वयं अपने हर हर्षचरित, हर्षचरित जो इनकी रचना है, बाणभट्ट की रचना क्या है, हर्षचरित, उसमें उन्होंने अपने बारे में थोड़ा बताया है, क्योंकि उन्होंने स्वयं अपने हर्षचरित के प्रारंभ में ढाई उच्छ्वासों में एवं कादम्बरी के मंगल पदों मंगल पदों में अपनी विस्तृत परिचय दिया है। अपना परिचय इन्होंने खुद से दिया है। बाणभट्ट ही ऐसे कवि हैं जिनके बारे में सूचना मिलती है। बाण के पूर्वज वत्स सरस्वती पुत्र सारस्वत के चचेरे भाई थे। उससे ही वात्स्यायन वंश चला, जिससे कुबेर नामक विद्वान व्यक्ति का जन्म हुआ। कुबेर जो था वात्स्यायन वंश के थे, जो इन्हीं के वंशज थे। बाण के पिता का नाम चित्रभानु था। बाण के पुत्र भूषण उपनाम पुलिंद हुए, जिन्होंने बाण के अपूर्ण गद्य की कादम्बरी को पूर्ण किया। कादम्बरी जब ये लिख रहे थे उन्होंने आधा ही लिखा था, तो उनके पुत्र ने पुलिंद ने कादम्बरी की रचना की। बाण का वंश विद्या की विच्छा अविच्छिन्न परंपरा तथा द्विजोचित वैभव से संपन्न था। इनकी माता का देहांत बाण के शैशव काल में ही हो गया था, मतलब बचपन में ही हो गया था, जब वे पैदा हुए थे तभी। संस्कृत के प्राचीन साहित्यकारों के एकमात्र बाण ही ऐसे भाग्यवान हैं जिनका स्थिति काल प्राय निश्चित है। हर्षचरित में जो इन्होंने आत्मकथा दी है उसे स्पष्ट है कि इन्हें सम्राट हर्षवर्धन का राज्यसभा में रहने का अवसर मिला था। इनका काल छह सौ छः ईस्वी से छह सौ अड़तालीस ईस्वी तक माना जाता है। बाणभट्ट का काल छह सौ छः ईस्वी से छह सौ अड़तालीस ईस्वी के माना जाता है। बाण के नाम से तीन प्रामाणिक सिद्ध रचनाएं मिलती हैं। पहला हर्षचरित, कादम्बरी और चंडी शतक। तीन रचनाएं इनकी मिलती हैं, जो हर्षचरित और कादम कादम्बरी तो बहुत ज़्यादा फेमस है शायद। कादम्बरी, हाँ कादम्बरी फेमस है। हर्षचरित और कादम्बरी और चंडी शतक। तो यदि बाणभट्ट के बारे में कुछ लिखने के लिए आता है तो आप ये शॉर्ट नोट्स के तौर पे इसे लिख सकते हैं और बहुत ही अच्छा है, मैंने भी पढ़ा है बुक से, बहुत जगह से छाँट छाँट के लिखा है। तो I think ये आपको बहुत पसंद आया होगा। लाइक करिएगा अगर पसंद आए तो। Thank you, thank you so much.